कि हम लोगे जैसा करीब बहुत है दुनिया में सभी को सस्ते में खाना चाहिए हलो गाइज गुद इविनिंग एंद वेलकम बैक टी आवर चैनल फूट दर्शन तो बिसिकली अभी है महने का लास्ट टाइम और हमें खाना था कि एफसी तो हम लोग सोचे है कि सस्ता में कहां मिलेगा तो मद्यम ग्राम में एक आउटलेट है हैंग आउट काफे हम लोग बहुत बार गहे हैं वहां पर बहुत अच्छा कि उसी टाइप साफ चिकन सर्फ करता है बहुत कम प्राइस में तो सोचा चलो आज वहां कभी एक सोड़ा सा सूट कर लिया जा और अपलग के साथ शेयर के जाए तो आज हम लगाया है मद्यम गराम में पिन घर के सामने इसका एड्रेस है पिन घर बोलने से वहां पर ही आपको मिल जाएगा हैंग आउट काफे गूगल लोकेशन भी है जो मैंने डिस्क्रप्शन में डाल रखा है तो चलिए चलते हैं और चलने से पहले क्या करना है हमारे चैनल को करना है सबस्क्राइब जो बहुत ही मेंडेटरी है सेकेंड चीज़े की वीडियो आगर पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करके ज़रूर करते हैं और यह हैंग आउट कैफे सिर्फ शाम को इंख ता है सुबहा नहीं खुलता तो चलते हैं लेट नहीं करते हैं निता हम लोग भी सीट नहीं मिलेगा एक जाब यह है कॉम्बो का मेनू आप लोग वीडियो को पॉस्ट करके यहां से नोट डाउन कर सकते हैं किसका क्या प्राइज है कॉम्बो शोड़ करके भी यहां पर मेनू में बहुत सारा ओप्शन्स हैं हमने फोटो दे दिया है आप लोग देख सकते हैं कि बेसिकली यहां पर चाई या कॉफी को बहुत अच्छा से डेकॉरेट करके दे जाता है इतना कम राइस में भी डेकॉरेशन है बहुत अच्छा लगा है मेरे में स्टार बनाया हुआ है शालीन के कॉफी में पुरा यह चाही में यह चाही में यह चाही में यह चाही है कॉरेक बहुत पसंदें आज ते नहीं के कॉफी में यह च्रहे है को अच्छा अज सबसे सब्सक्राइब तबग तोvisor में यह चाही का का इक शिप लगाने का तो चाय बहुत ही स्ट्रॉंग है मतलब एक तो कड़क चाय जो होता है ना कि आपका मतलब नींद आड़ा हो आपको पूर भी टाइट दे तो एक दम धूर हो जाएगा जैसे ही सिप ले रही हूँ तो ये चॉकलेट का जो एक लेज ही ऊपर वह मतलब हर एक सिप में आ रहा है तो एक दो मस्त मतलब उड़ा ने चेडी आप वैसा वाला पूरा एक दम गाड़ा है मस्त लगए शाब के ताई में इतना सुंदर हवा दे रहा है और हुआ है अधिर टेश इस करते है अधिर श्यूंग श्यूंग जाए लागे आथन रहा है हुआ था है तो इसका तेश्ट लीकेश नहीं लग रहा है लेकिन अभी अभी दाख्ली के लिशनिया है लेकिन बहुत जादे इंप्रूवमेंट हुआ है मतलिया बाहर करेक्शन तो देखी सकते तोड़ा ही केंसी देशा है चीकन उपर से बहुत ही क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही जूसी थे खाने में और जो मसाला यूस किया गया था वह भी बहुत थी फ्लेवर फुल था हाला कि यह के एफसी चीकन से थोगा डिफरेंट था बट खाने में बहुत मजा रहा था